वेलकम तू पोपेन स्काइप अब्यक स्कूल कार्टी मुसभणपूर्पूर्थ मैसेफ पंकल जा बीटेक इन एलेक्ट्रोनिक्स एन इंस्ट्रुमेंटेशन फॉम सास्त्रा उनिवर्सिटी आज हम लोग क्लास 9 के मोशन चैप्टर का फॉर्थ लेक्ट्र करने जा रहे हैं और आज का हमारा टॉपिक है वो है वेलोसिटी लास्ट लेक्ट्र में हम लोगों ने देखा था स्पीड के बारे में तो स्पीड का ड्याफिशन था डिस्टंस अपउन टाइम रेट ऑफ चेंज अफ दिस्टंस और इस्पीड हमारा एसकेलर क्वांट्री था आज हम लोगों वेलोसिटी को डिस्ट्र्स करने जा रहे हैं तो आइए सबसे पहले वेलोसिटी को स्टार्ट करने से पहले इसके बारे में कुछ common terms हैं उसको पहले हम लोग point out कर ले सबसे पहला बात तो यह है कि velocity जो है वो हमारा एक vector quantity है that means velocity जब कभी भी हम लोग डिफाइन करेंगे तो इस term में magnitude भी होगा और साथ ही साथ direction भी होगा it is so because the velocity is a vector quantity vector quantity के पास हमारा magnitude भी होता है और direction भी होता है तो आईए सबसे पहले हम लोग इसका definition देख लेते हैं so friends the definition of velocity is it is defined as the rate of change of displacement मतलब कोई भी object किस rate से displacement को cover कर रहा है उसे हम लोग velocity के नाम से जानते हैं तो जो इसका mathematical expression होगा वो है velocity is equals to total displacement upon total time तो friends यह है हमारे velocity का definition यह को अब फिर से दिहान से देखे हम लोग how velocity is defined so velocity is defined as total displacement by total time तो किसी object ने कितने time में कितना displacement cover किया है इसे हम लोग velocity के नाम से जानते हैं तो आईए अब इसका ऐसा unit देख लेते हैं हम लोग इसका ऐसा unit होगा meter per second friends same यही ऐसा unit हमारा speed का भी था मतलब speed और velocity दोनों का ऐसा unit same होता है अब आईए इसका कुछ example हम लोग देखते हैं तो friends हमारा पास एक example है तो यह हमारा कोशन है एक इंसान चार किलोमेटर इस्ट की तरफ मोव करता है दो घंटे में और फिर तीम किलोमेटर नौर्थ की तरफ मोव करता है एक घंटे में तो हमें उस बंदे का velocity बताना है उस इंसान का velocity कितना होगा तो आईए इसे solve करते हैं हम लोग तो friends इस question को solve करने से पहले हमें इस question के हिसाब से एक graphical representation तयार करना होगा आईए इस graphical representation को हम लोग रप्रेजेंट करते हैं so this is my direction coordinate this direction is east this is west this is north and here it is south question के according man moves 4 km towards east तो अभी हमें 4 km east की तरफ जाना है तो suppose के लिए कि यह आदमें start किया और यहाँ पे यह 4 km east की तरफ move किया है time कितना लगा इसे तो time लगा है 2 hours so let's write it here 2 hour after this the man has moved 3 km towards north अब हमें north की तरफ 3 km जाना है so this is 3 km towards north और time इसमें 1 hour का लगा है तो चली यहाँ पे हम लोग time को भी लिग देते हैं अब इसका हमें velocity बताना है तो गाई जैसा कि हम लोग ने define किया था velocity को कि velocity जो होता है वो total displacement by time होता है और displacement हम लोग निखालते कैसे हैं तो displacement निखालने का तरीका होता है initial point और final point के बीच का straight path तो इस case में यहाँ हम लोग initial point से start करते हैं और फिर final point का पहुंचते हैं यह रहा so this is my displacement तो यह total displacement होगा कितना तो अगर ध्यान से देखें तो यह एक right angle triangle है और जो displacement है हमारा वो इस right angle triangle का hypotenuse है तो बड़े आसानी से हम लोग पाइथागरस थिरम लगा के displacement मिताल सकते हैं तो displacement will be 3 square plus 4 square root इसे solve करते हैं हम लो 9 plus 16 root over प्रस जरूर 25 so the total displacement is 5 km तो फ्रेंड टोटल displacement कितना होगा हमारा 5 km टाइम कितना लगा टोटल तो टोटल टाइम पहला 4 km जाने में 2 आवर का लगा था और फिर next 3 km जाने में 1 आवर का लगा था तो टोटल टाइम हो जाएगा हमारा 2 plus 1 that is 3 आवर तो अब हम लोग अगर वेलासिटी लिखें तो वेलासिटी हो जाएगा हमारा displacement 5 km और टाइम 3 आवर तो दिस इस 5 अपॉन 3 km पर आवर हम लोग इसको decimal में भी बदल सकते हैं फिलाग हमों किसे ऐसे ही रहने देते हैं fraction महीं उससे कोई problem है नहीं unit हमारा km पर आवर में है यह SI unit नहीं है ध्यान में रखना है आपको तो अगर आप SI unit में convert करना चाहते हैं तो आफको आपको 5 अपॉन 18 से इस term को multiply करना पड़ेगा means 5 upon 3 into 5 upon 18 now it is in meter per second यह हमारा SI unit है तो अगर SI unit में हमें लिखना होगा answer हम SI unit में भी लिख सकते हैं otherwise अगर direct km per hour में रहेगा answer तो हम उसे यहां से भी direct use कर सकते हैं यह बड़ावर हो जागा 25 upon 54 meter per second तो गईस अभी आप लोग कहेंगे कि sir यह तो सिफ magnitude है इसमें direction कहा है तो direction के लिए हमें फिर से काम करना पड़ेगा तो आएए वापस से हम लोग अपने graph की तरफ बढ़ते हैं तो यह हमारा graph है वापस से आ गया अब यह जो तुमारा displacement है यह जो हमारा displacement है इस direction में object move किया है यह कितने degree का angle बना रहा है यह हमें बताएगा कि इस velocity का direction क्या था तो यह theta हमें measure करना होगा तो यह जो theta है यह theta हमारा trigonometry के help से निकलेगा और theta निकालने के लिए हम लोगों को लिखना होगा tan theta is equals to perpendicular upon base perpendicular यहाँ पे कितना है तो perpendicular यह 3 km है और base हमारा 4 km है तो 3 upon 4 friends हो सकता है कि आप लोगों को tan theta 3 by 4 का value पता नहीं होगा कि theta का value क्या होगा इस case में तो मैं बता दूँ आपको कि tan theta अगर 3 by 4 है तो theta का value 37 degree होता है यह आपको math ने trigonometry में पताया जाएगा अभी फिलाल आप लोग इस चीज़ को याद कर सकते हैं कि tan theta का 3 by 4 है तो theta का value 37 degree होता है मतलब यहाँ पर जो हमारा यह theta था यह theta हमारा हो गया है 37 degree तो अब direction में कि लोग क्या लिखेंगे तो direction में लिखेंगे the velocity is 37 degree north of east क्योंकि यह north की तरफ जा रहा है 37 degree north of east तो friend आप लोगों को यह बिल्पुल ध्यान में रखना है कि अगर हम लोग velocity की बात करेंगे तो magnitude तो बताएंगे ही साथी साथ हमनों को direction भी mention करना पड़ेगा यह ठीक उसी तरीके से है जैसे कि अगर हम लोग कुछ और example लेके देख सकते हैं a train is moving towards north at a speed of 3 km per minute तो एक train है कोई भी यह फिलहाल 3 km per minute के speed से move कर रहा है तो अगर हम सिर्फ 3 km per minute लिखते हैं इसका मतलब कि यह speed है अगर हम बोल देते हैं with a speed of 3 km per minute towards east तो अब यह term जो है पूरा इस term को हमनों velocity बोलेंगे क्यों कि इसके पास magnitude भी है और towards east इसका direction बता रहा है कि यह east की तरफ move कर रहा है तो friends इस बात को ध्यान में रखना है कि अगर हम लोग direction के साथ speed को बताएंगे तो वो term हमारा velocity कहलाएगा अगर सिर्फ magnitude बताएंगे 3 km per hour तो वो speed कहलाएगा अगर हम लो direction को add कर देते हैं तो फिर वो velocity कहलाएगा एक और example है इस example में एक आदमी है जो किसी circular path पर move कर रहा है यह circular path like a,b,c,da जो आपको circle दिख रहा है इस circular path पर यह आदमी move कर रहा है इस तरीके से और इस circular path का radius 2 meter है यह आदमी पहले b पे जाता है फिर c पे जाता है then comes to d और again यह a पे आ जाता है वापस तो इस तरीके से यह पुड़ा एक circle cover करता है अब इसमें question क्या हो सकता है कि a से c तक जाने में इसका velocity क्या था अगर इसको c तक पहुशने में जो time लगा है वो time फिलहाल 20 seconds है तो चलिए question में पूरा लिख देते हैं हम लोग तो guys question कुछ इस तरीके से है a man moves on a circular path a b c d a a b c d a and it takes 20 seconds to reach c from a c तक पहुचने में इससे total 20 seconds लगे हैं तो बताना है इसका average velocity क्या है तो आइए solve करते हैं इसको हम लोग तो guys जो भी हम लोग velocity निकालेंगे यहां पर इसे हम लोग average velocity भी बहुत सकते हैं तो यह average velocity हो जागा total displacement upon total time तो जैसा कि आपको मालूम है कि displacement क्या होता है shortest path होता है initial point और final point के बीच का तो यहां पर जो a से c तका shortest path है वो इस तरीके का एक straight path होगा यह होगा यह होगा हमारा displacement यह बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता है कि यह इस circular path पे होते हुए क्या distance travel करता है यह किसी भी path से होते हुए आता है बस हमें फर्क पड़ता है कि इसका initial point क्या था और final point क्या है time यहां पर question में ही दे रखा है 20 seconds तो upon 20 this is in meter per second क्योंकि displacement भी हमारा meter में है और time हमारा second में है तो यहां पर क्या हो जागा इसका total 4 upon 20 meter per second यह 5 time में कट सकता है तो हम वो इसको लिग देते हैं 1 upon 5 meter per second direction तो direction की बात करनी है direction इसका हो जाएगा a to c diet friends यह तो हमारा average velocity था अगर हमसे average speed के लिए पूछा जाता तो average speed क्या होता हमाना तो वो होता total distance by time तो आए इस figure में देखते हैं हम लो कि total distance क्या होता तो यह a से b होते हुए c की तरफ गया है तो distance जो है यह इसका पेडिमीटर होता यह पूरा पेडिमीटर इसका distance होता य तो एक circle का half perimeter हमारा distance है तो यह distance आप यहाँ पर यह निकाल लेजिए distance होता है मेरा 2 pi r तो total perimeter होता है बट इसका half that means मेरा यह होता पाई into r यह मेरा distance रहता तो फिर आप हम लोग इस speed एक वा निकाल कर देखते हैं कितना आता है तो यह हज होता हमारा pi into r upon time तो वो ही लगा 20 seconds त तो pi का value हम लोग 3.14 ले रहते हैं radius हमारा 2 था और time 20 seconds तो यह 10 times में गया तो यह बजाए मेरा 0.314 meter per second तो गैस देखें स्पीड हमारा कितना है यहाँ पर 0.314 meter per second और velocity कितना आ था 1 upon 5 meter per second decimal में convert कर लेते हैं इसको यह बजाए मेरा 0.2 meter per second तो friends आदमी का initial और final position वहीद है लेकिन velocity जब हम लोग calculate करते हैं तो value कुछ और आता है और speed जब calculate करते हैं तो value कुछ और आता है तो धान रखना है कि same initial और final position है बट हमारा velocity और speed दोनों का value अलग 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 आता है क्यों? क्योंकि velocity के लिए हमें total displacement लेना होता है और speed के लि एक average velocity में और average speed में और displacement और distance का basic difference आप लोगो पहले से पता है अई अब एक mathematical expression है velocity का वो भी हम लोग लिख लेते हैं तो अब हम लोग define करने जा रहे है average velocity तो average velocity है हमारा total displacement upon total time actually से पहले जो हम लोग define किये थे हैं वो average velocity ही था बस उसका नाम हम लोग simply velocity बोल रहे थे वर जो हम लोग discuss कर रहे थे हैं वो average velocity ही था तो mathematically से लिखते हैं V average is equals to S2 minus S1 upon T2 minus T1 guys अब थोड़ा सा इसमें आप लोग को कुछ हम अलग बताएंगे जो कि general 9th के book में नहीं मिलेगा आपको वो ये कि अगर velocity मेरा एक vector quantity है तो इसके उपर ये arrow लगाना ज़रूरी है ये arrow बताता है कि ये quantity vector है तो velocity vector quantity है इसलिए इसके उपर arrow आ गया इसी तरीके से displacement भी vector quantity है तो इसके उपर भी arrow sign आना चाहिए तो ये जो arrow है velocity के उपर और displacement के उपर ये बता रहा है कि ये दोनों quantity आपस में vector quantity है ये बहुत important है अगर आप इसको याद रखते हैं तो बहुत अच्छी बात है अगर आप थोड़ा senior level पे जाएंगे तो इस velocity को ऐसे भी लिखा जाता है v equals to average of course average velocity is equals to delta s upon delta time time हमारा scalar quantity है इसलिए इस पे कोई भी हम लोग vector sign नहीं लगाते हैं मतलब arrow नहीं लगाते हैं अगर आप लोग velocity को इस तरीके से represent करते हैं finally तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा मना जाएगा friends यहाँ पे कई बार पूछते हैं कि यह sir delta word क्या है तो sir delta का meaning होता है इसे हम लोग पढ़ते delta है और इसका meaning होता है change तो delta s का मतलब क्या हो गया change in displacement और delta t का मतलब क्या हो गया change in time तो यह था हमारा average velocity तो friends मुझे लग रहा है कि आप लोगो average speed और average velocity जरूर समझ में आ गया होगा तो आज हम लोग अपना lecture को यहीं पर समाप्त करते हैं और अगले lecture में हम लोग types of motion पढ़ेंगे जिसमें एक होगा uniform motion और दूसरा होगा non uniform motion उसको आगे discuss करेंगे और फिर यह discuss करेंगे कि non uniform motion में एक example है accelerated motion और समझेंगे कि accelerated motion क्या होता है तो आज के लिए इतना ही thank you thank you very much